हेलो दोस्तों, अगर आप अपने vivo मोबाइल के लिए Charging Animation वाली थीम को download करना चाहते हो तो बिल्कुल कर पाओगे, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा जिससे दोस्तों आप अपने मोबाइल के लिए Charging Animation वाली थीम को download कर पाओगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को पूरा देखना। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को Subscribe जरूर से करना। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले दोस्तों मैं आपको थीम को अप्लाई करके दिखा देता हूं, जिससे दोस्तों आपको पता चलेगा कि इस थीम में क्या-क्या चेंजेस होता है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको पसंद आती है तो डेफिनेटली आप इस थीम को अपने फ़ोन में अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैंने थीम को अप्लाई कर लिया है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको वॉलपेपर है काफ़ी कमाल का देखने को मिलता है। अगर दोस्तों इसके आइकन की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों इसके सारे आइकन गोल सर्कल में है जो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होगे। अगर दोस्तों इसके शॉर्टकट सेंटर की बात करें तो ये भी आपको काफ़ी कमाल का देखने को मिलेगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे होगे काफ़ी अच्छा आपका जो कंट्रोल सेंटर है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर दोस्तों इसके सेटिंग के आइकन की बात करें तो यहाँ पे सारे सेटिंग के आइकन यहाँ पे आपको चेंज देखने को मिलते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होगे। अगर दोस्तों इसके लॉक स्क्रीन की बात करें तो वो भी आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलती है, जैसे कि आप देख पा रहे होगे। नॉर्मल सी लॉक स्क्रीन है, काफ़ी अच्छी लग रही है। अगर दोस्तों इसके Charging Animation की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों आपको काफ़ी गजब का Charging Animation देखने को मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके का इसका Charging Animation है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने इसको लॉक किया और ये चार्जर से कनेक्ट किया। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हो इसका जो Charging Animation है काफ़ी गजब का है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होगे काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे दोस्तों आपको एक काफ़ी गजब की चीज़ देखने को मिलती है, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आपकी स्क्रीन पे इस तरीके का फिंगरप्रिंट आइकन बन जाता है जो इन डिस्प्ले में होता है। अगर दोस्तों आप इस पर लॉन्ग प्रेस करोगे तो यहाँ पे जो आपका फ़ोन है अनलॉक हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये भी एक फीचर्स आपको इस थीम में देखने को मिलता है, जिससे दोस्तों आप इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट को यूज़ कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आपका यहाँ पे स्विप वाला लॉक होना चाहिए। ये जो थीम है काफ़ी अच्छी है। अब मैं दोस्तों आपको बताता हूँ कि आप इस थीम को अपने मोबाइल में कैसे अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी, जिससे दोस्तों आप सिंपली इस थीम को download कर सकते हो। download करने के बाद दोस्तों आपको अपना फाइल मैनेजर ओपन करना है। फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद दोस्तों आपको एक सेटिंग करनी होगी। तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने की सेटिंग दिखेगी display hidden directory and file. ठीक है, तो इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है, जिससे दोस्तों आपके हिडन फोल्डर शो हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको बैक आना है और यहाँ पे दोस्तों आप अपने मोबाइल का फाइल मैनेजर ओपन कर लोगे तो आपकी जो थीम है डाउनलोड फोल्डर में download हो जाएगी। सिंपली दोस्तों आप वहाँ से उस थीम को ओपन कर लोगे। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने अलग से करके रखी है। तो यहाँ पे दोस्तों आप इस थीम को देख पा रहे होगे। तो आपको क्या करना है, इस थीम पे लॉन्ग प्रेस करना है।
लॉन्ग प्रेस करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक मोर का ऑप्शन आएगा, तो इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको डीकम्प्रेस फाइल पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको ओके करना है। ओके करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक पासवर्ड दिखेगा जो आगे आपको वीडियो में मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इस पासवर्ड को एंटर कर देता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों सिंपली आपको ओके करना है। ओके करने के बाद दोस्तों आपकी जो थीम है डीकम्प्रेस हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस पर लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से कट करना है। कट करने के बाद दोस्तों आपको बैक आना है, ठीक है। बैक आएंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको वही वाला फोल्डर ढूंढना है डी डब्ल्यू डी, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप सर्च करके भी ढूंढ सकते हो, तो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। सर्च करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का फोल्डर दिखेगा, तो सिंपली इसको आपको ओपन करना है। इसको ओपन करते रहना है जब तक कि दोस्तों आपका कैपिटल टी नाम का फोल्डर ना दिखे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होगे मेरा जो कैपिटल टी नाम का फोल्डर सिंपली आ गया है। इसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप सिंपली यहाँ पे पेस्ट करोगे। पेस्ट करने के बाद दोस्तों आपको बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आप सिंपली आप अपने मोबाइल का जो आई थीम स्टोर है वो उसको ओपन करोगे। स्टोर ओपन करने के बाद दोस्तों आपकी जो थीम स्टोर में है थीम आ जाएगी और दोस्तों सिंपली आप वहां से इस थीम को ईजिली अप्लाई कर पाओगे। अगर दोस्तों आपके थीम स्टोर में ये थीम शो नहीं होती है, आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप comment करके बता सकते हो, जिससे दोस्तों मैं आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको बता दूंगा और आप अपने मोबाइल में फ्री में थीम को अप्लाई कर सकते हो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को Subscribe जरूर से करना। तो मैं मिलता है किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।